हर हर बंबं ओ नमस्चिवाई सभीशी फक्तों को पावन श्रावण मास की बहुत बहुत बढ़ाई हो भक्तों वेद पुराणों के अनुसार श्रावण मास भगवान भोले शंकर को अत्यंत प्रिय होता है क्योंकि इस माह में शिव भक्त कामडी गंगोत्री गोमुक हरे द्वार आते ही तथा पवित्र कंगा जल्न कामण में भरकर भोले नाथ को अर्वित करती है इस माह में शिव मंदिरों की शोभा देखने वाली होती है भक्तों तो आईए आज मैं आपको पावन पवित्र कामण गाथा संगीत मैं रूप में सुनाने जा रहा हूं तो एक बार बड़े फ्रेम से बोली बुले शंकर भगवान की आओ भगतों शिव के गाथा सुना आओ भगतों शिव के गाथा सुना सावन में क्यों कावड लाते सावन में क्यों कावड लाते भगतों तुम्हें बताओं आओ भगतों शिव के गाथा सुना आओ भगतों शिव के गाथा सुना गाथा रावण और उसकी शिव भक्ती से सम्मन्दित है भक्तों तो भगवान शिव का सुमिरन करते हुई आईए सुनते हैं पावन पवित्र गावण गाथ रावण भगवान शिव का अनन्य भक्त था उसके मन में परमिच्छा थी कि वो भगवान शिव को सदा सदा के लिए लंगा में ले जाए इस हेतु उसने भगवान शिव की घंगोर तपस्या की और यहां तक की उसने एक एकर अपने नोशीष भगवान के चर्णों में समर्भित कर दिये थे इस पर भगवान शिव प्रकट हुए और रावण ने उन्हें वर्दान सुरूर सदा सदा के लिए लंका में बसने का अनुरोध किया और प्रभु ने ये सुईकार भी कर लिया आगे क्या होता है आए सुनते हैं बोला रावण शंभू स्वामी आप दानियों के दानि मेरी भक्ती को मान दीजे भोले ये वर्दान दीजे मेरे संग लंका को चलिए और सदा को वहां पे रहिए जीवन भर दर्शन करूंगा किर्पा से जोली मैं भरूंगा शिव जी फिर वर्दान दीने हो शिव जी फिर वर्दान दीने उम्रे संग मैं जाओं आओ भगतों गाता शिव के सुनाँ आओ भगतों शिव के गाता सुनाँ शिव जी ने अपना स्वरूप पावन शिव लिंका बना लिया भगतों और सोयम साक्षार उसमें समागे परन्तु उन्होंने रावन को इस हेतु एक शर्त भी बताए कि यहां कैलाश से तेरी लंका तक यह शिव लिंक तेरे कांथों पर ही रहेगा और इसे लंका में ही भूमी पर रखना ताकि यह वही स्थापित हो सके ध्यान रहे रावन यदि ये शिबलिंग मार्ग में बीच में कहीं भी रखा गया तो ये भई स्थापित हो जाएगा और तू इसे लंका नहीं ले जा पाएगा वर तो रावन ने ये शर्ट सहर सुईकार कर ली और शिबलिंग को अपने काने बरधर आकाश मार्ग से लंका की ओर चल पड़ा इधर देवी देखता चिन्तित हो गए और भगवान श्री हरी विश्णू के पास आए और बोले ये भगवन यदि भगवान शिब लंका चले गए तो स्रिश्टी का अनर्थ हो जाएगा रावन मन ही मन हरशाए शिबलिंग को ले करके जाए विश्णू बालक रूप बनाए तिर अपनी माया फैलाए लगुशन का रावन को आई माया अपना फेल रचाई उस पर तो दबाव था पड़ता रावन करता तो क्या करता रावन भूमी उतर के सोचे जाओ तो कहा जाओ आओ भगतों गाता शिब की सुनाओ शिबलिंग कांधे पर उठाए रावन लगुशन का के दबाव से भारी परेशानी झेल रहा था बगतों सोच रहा था जाओ तो जाओ कहां करूं तो करूं क्या के तभी बालक बने श्री हरी विष्णू उनके संभुखा गए रावन ने बालक का नाम पूछा तो उन्होंने अपना नाम बैजू बताया रावन ने बालक से आग रह किया कि वो थोड़ी देर के लिए ये शिबलिंग अपने हाथों में धारन कर ले वो लगुशंका से निव्रित्व कर स्नान करके शीग्र ही वापस आएगा परन्तु यह आश्वासंधिलिया के जब तक वो वापस ना आए शिबलिंग को वो बालक भूमी पर न रखते श्री हरी भक्तूं यही तो चाहते थे रावण के जाते ही उन्होंने क्या माया रचाई आएए ये पावन कथा सुनते ही रावण लगुशंका को जाए बालक को शिबलिंग पकड़ाए निव्रित्व करके मैं आओ शिबलिंग को वापस ले जाओ विष्णू हरी न केल रचाया शिबलिंग को भूमी धरवाया शिबलिंग वैस था पित कीना खुद को अंतर ध्यान था कीना रावण भूमी शिबलिंग देखा आओ रावण भूमी शिबलिंग देखा सोचा मैं मर जाओं आओ भगतों शिब के गाथा सुनों आओ भगतों शिव के गाता सुनाओ रावण जब लगुशंका से निवित्त होकर स्नान करके वापस आता है तो क्या देखता है कि वो बालक अंतर्धान हो चुका है और शिवलिंग भूमी पर स्थापित हो गया है उसके प्राण उसके कंठ में आगे भगतों विक्षिप्तों की तरहे शिवलिंग को उठाने का प्रयास कर रहा है परंतु भगवान शिव की शर्त अनुसार शिवलिंग वही स्थापित हो चुका ख़ब उसके मन में एक उपाय आया वो कावण में जल भर-भर कर लाता और शिव जी को स्नान कराता स्नान कराते कराते भगवान शिव के स्क्रोथ, आरती, चालीसा और मंत्र का जाप करता रहता सोचता भगवान शिव एक बार फिर प्रसन हो जाएंगे और उसके संग लंका को चले जाएंगे परन्तु शिव की लीदा तो भगवान शिव ही जाने भगवान शिव ने दर्शन दिये और रावन को समझाया कि हे रावन अब ये शिव लिंग कहीं नहीं जाएगा यहीं स्ताफित हो जाएगा चिरकाल तक मेरे भक्त कावण लाला कर इस शिव रिंग पर चणाएंगे और पुन्य फल प्राप्त करेंगे आज से इस पावन स्थान का नाम बैजना ध्राम होगा और श्रावन मास में जो कावणी है यहाँ पवित्र कावण में गंगा जल घर मुझे अरपित करेंगे जीवन परियंत मेरी कृपा उन कावणियों को राप्त होती रहेगी रावन कावर भर भर लाए शिव लिंग को नहलाता जाए शिव के स्रोत मंत्र को गाए शिव के नाम की अलक जगाए शिव जे ने दर्शन दिख लाया रावन को था तिर समझाया शिव लिंग अब ना जा पाएगा मेरा धाम ये कहलाएगा आज से बैजनात मैं इसका आज से बैजनात मैं इसका पावन नाम धराओं आओ भगतों शिव के गाता सुनाओं तब से भगतों शिव भगत कामड ये श्रामन मास में पवित्र कामड में गंगा जल भरभर कर लाते हैं और पवित्र शिव लिंग को नहलाते हैं भान, धतूरा, बेलपत, अक्षक, चंदन, दूर, तही और घृत से शिव लिंग का अभिशेकर भगवान भोले नात की परम क्रिपा को राप्त करते हैं तो आप भी यदि भगवान शिव के क्रिपा को पराप्त करना चाहते हैं तो जीवन में एक बार कामड भर कर अवश्य लाइएगा और शिव लिंग को गंगा स्नान करवाईएगा आप सभी को भगवान शंकर की अनुपम क्रिपा अवश्य पराप्त होगी तो एक बार फिर बड़ी श्रथा और फ्रेम से मेरे साथ बोली बोली शंकर भगवान की शिव की किरपा पाना चाहो कावण एक बार लाओ गंगा जल से फिर नहलाओ बेल धदूरा भांग चड़ाओ दूद दही और पुष्प चड़ाओ गी से लेपन भी करवाओ चैद से अविशेक करवाओ भगतों चंदन किलक लगाओ शिव के चर्णों में में भगतों बारी बारी जाओं आओ भगतों गाथा शिव की सुनाओ आओ भगतों शिव के गाथा सुनाओ आया दिन सुब सुमवार है पावन है ये बार इस दिन होता शिव का वंदन गूंजे है जैका दिवस की महि माद आए चलो सिव कथा सुनाए दिवस की महि माद आए चलो सिव कथा सुनाए महादेव भोले भंडारी नाथों के है नाथ सरलिह दे से इन्हे मना लो देते है ये सार सुमवार के दिवस पेन का होता पूजन न्यारा शिव शंकर का नाम है जग में भगतो सब से प्यारा जग के दाता विनाशी शिव भरते हैं भंडार इस दिन होता शिव का बंदन गूजे है जेकार दिवस की महि माद आए चलो सिव कथा सुनाए एक नगर की बात बताऊं कहूं मैं पूरा हाल चारों तरफ हरी आली छाई लोग बड़े खुश हाल धन धाने से परी पुरन थे कमी न कोई खलती बक्ति भाव से भरे थे सब ही सारी खुशियां मिलती डमरू आले शंकर सब के भरते थे भंडार सोम वार करो शिव का पूजन होगा बेडा पार दिवस की मही मागाएं चलो सिव कथा सुनाएं उसी नगर में बेजु नाम का भगत निराला रहता उसी भगत की कथा सुनो तुम गाथा जग ये कहता भगती से पहले थी मन में उसके कुछ नाराजी शिव से नफरत करने लगा जाने क्या मन में ठानी पूजन शिव का मन से वो तो देता था दुतिकार सोम वार करो शिव का पूजन होगा बेडा पार दिवस की मही मागाएं चलो सिव कथा सुनाएं शंकर के प्रति उसके मन में रोस सदा ही रहता पिर्शा रखता था सिव से वो शिव से घेना करता अजब निराला धन था उसका कैसी फूजा करता कांटे और बभूल को लाके शिव चर्णों में रखता शिव जी भी मुस्का ते देख के उसका ये वेवहार सौमवार करो शुव का पूजन होगा वेडा पार दिवस की मही मागाएं चलो सिव कथा सुनाएं दिवस के नहीं बागाए चलू हिरु पथा सुनाए एक भगती ऐसा भी सुनलो नित ही मंदिर जाए शिव चरणों में पुस्प चढ़ाए सिव का वंदन गाए लेकिन उसका रंग ढग ऐसा निर्धन को दुतिकारे बाहर जो मिलते थे विखारी उनको ताना मारे उसकी पूजा जूठ दिखावा चल था वो मनुहाद सोमवार करो शिव का फूजन होगा बेडा पाद दिवस की महि मागाए चलो सिव कथा सुनाए रोज का कारण यही था उसका आकर पुस्प चढ़ाए भक्त दूसरा बेजुआ एक आटे रोज चढ़ाए शिव शंकर भी समझ रहे थे कैसी किसकी भक्ती एक दिखावा जूठा करता दूजे में थी भक्ती सालों साल तक चलता जाता भक्ती का वेवार सोमवार करो शिव का फूजन होगा बेडा पाद दिवस की महि मागाए चलो सिव कथा सुनाए एक दिवस सुनो ऐसा आया छाई घटा घन खो बिजली कड की तेज थी बारिश बातल करते शोर राहे सारी अस्त वेस्त थी भरे नदी और नाले लगता जैसे बाढ़ी आगई करता आप समाले घर से बाहर कोई न निकले मोसम की थी माद सोमवार करो शिव का फूजन होगा बेडा पाद दिवस की महि मादाए चलो सिव कथा सुनाए पुष्प चड़ाने वाला सोचे मंदिर कैसे जाऊं भकती कोई कम ना होगी एक दिन तो रुक जाऊं यही सोच कर नहीं गया वो छमा मांग के सोया घर में ही करता था भकती शिव वंतन में खोया भारी बारिश पड़ती देख के वो था बढ़ा लाचाण सोमवार करो शिव का फूजन होगा बेडा पा दिवस की मही मागाए चलो सिव कथा सुनाए लेकिन बेजू रुक ना पाया उसने नियम निभाया कांटे लेकर मंदिर पहुँचा उसने रोश दिखाया भारी बारिश बदल न पायी उसके ये इरादे उसके नियम पदेख के शंकर मन ही मन मुशिकाते सरल भाओ और पक्य नियम से उसने किया मनुहार सोमवार करो शिव का पूजन होगा बेडा पाया दिवस की महि माद आए चलो सिव कथा सुनाए प्रकट हुए तब शंकर भगतो बेजू देख खबराया अपने कारण से शायद वो मन में था संकुचाया शिव ने उसको गले लगाया तब ही बात पताई नियम से तेरे मैं तो खुश हूँ बारिश में भी आया सरल भाव तेरा मुझे को है भाया मैं बलिहार सोमवार करो शिव का पूजन होगा बेडा पाया दिवस की महि मागाएं चलो सिव कथा सुनाएं अपने की ये पर वो पच्ताता बेजू भगत थरोता चर्णों में गिर्छमा मांगता शिव ने पेम से देखा शिव ने उसको मान दिया था भगती को अपनाया शिव की भगती पाकर वो तो एजनाथ कहलाया जो तिरलिंग है जिसके नाम से पूजा करे संसार सोमवार करो शिव का फूजन होगा बेडा पार दिवस की महिमागाए चलो सिव कथा सुनाए जो तिरलिंग सिरि बैजनाथ का पावन बड़ा कहाए शिव के दर्शन के साथ सब भगत के दर्शन पाए महादेव की लीला ऐसी माया समझनाए भगतों के सब भाव को समझे भगतों को गले लगाए नील कंठ शिव वरदानी की महिमाए अपुरम पार सोमवार करो शिव का फूजन होगा बेडा पार दिवस की महिमागाए चलो सिव कथा सुनाए सोमवार की कथा सुनाए भगतों है सुखदाई जनजन को है तारणवाली महिमाए फल दाई शिव का वंदन करके भगतों जीवन सफल बना लो शिव जर्णों का ध्यान लगाके जोली तुम भरवालो बाल नबांका होता जिसका सिव है तारणवार सोमवार करो शिव का फूजन होगा बेडा पार दिवस की महिमागाए चलो सिव कथा सुनाए दिवस की महिमागाए चलो सिव कथा सुनाए